Guys, welcome to my YouTube channel Mind Maps by Aakash. So IB ACIO का जो कोर्स है हमारे Telegram channel target IB exams पे अपलोड कर दिया गया है। उसमें हम लोगों ने वीक वन के लिए जितने भी क्लासेस होंगी उसका शेड्यूल भी दे दिया है। वहाँ पे पीडीएफ्स डलना शुरू हो गई हैं, सारे जो वीडियोस के लिंक्स हैं वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। वीडियोस यहाँ पे अपलोड होंगी और पीडीएफ्स वगैरह आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो अगर आपने अभी तक टारगेट आईबी एग्जाम्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ टेलीग्राम पे जाके इसको सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि कोर्स शुरू हो गया है। जितना आप लेट करेंगे उतना आपको प्रॉब्लम होगा। तो स्टार्टिंग के वीक में जो हमारा प्लान है वो ये है कि स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस ये करना है कि एग्जाम्स में उनकी रिक्वायरमेंट क्या है एग्जाम की, ठीक है। आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो हमसे चाहती क्या है पूछना। इसी वजह से हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे भी फोकस कर रहे हैं और साथ में हमें फोकस करना है कि हमें कट ऑफ पे भी थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा कि कितने चीज़ के लिए हमें एटलीस्ट इतना तो हमें करना ही पड़ेगा, क्योंकि at the end exam last में मेरिट लिस्ट पर जाएगी and not on the basis of cut off. Cut off is just for qualifying, ठीक है, cut off is just for qualifying the exam, ठीक है। अभी इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहले देख लेते हैं कि कट ऑफ कितनी गई है और कितनी जा सकती है आगे और, ठीक है। एक बार उसका एनालिसिस कर लेते हैं कि कैसा ट्रैक रहा है कट ऑफ का, ठीक है। तो अगर यहाँ पे अगर 2015 के हम कट ऑफ का एनालिसिस देखें तो 2015 का एग्जाम है, ठीक है। सो ओवरऑल जो कट ऑफ थी, ठीक है, मार्क्स रेंज, मार्क्स की जो रेंज थी वो कट ऑफ की रेंज जनरल के लिए आप देख सकते हैं, ठीक है, 75 टू 80 है, ठीक है। अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 70 टू 75 है, ठीक है। वन सेकेंड, जनरल के लिए 75 से 80 है और S C and S T के लिए 60 टू 70 है। Now what is this overall cut off का मतलब ये है कि ये tier 1 plus and tier 2 के लिए है ये, ठीक है, इतनी कट ऑफ गई थी, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि इसमें 75 में से बेसिकली अगर मान लीजिए कि 55 टू 60 भी अगर टीयर 1 से आया तो टीयर 2 एटलीस्ट आपको 25 मार्क्स तो चाहिए चाहिए, ठीक है, ठीक है, 25 मार्क्स तो आपको चाहिए, ये ध्यान रखना। टीयर 2 में 50% कट ऑफ जाती है और टीयर 1 में एटलीस्ट 55 टू 60 की रेंज अभी हम यहाँ देख रहे हैं जब 2015 के मार्क्स की बात कर रहे हैं। 55 टू 60 की रेंज आप ला के चलिए on an average out of 100, ठीक है, आउट ऑफ 100 ये टीयर 1 है, ठीक है, जिसमें नेगेटिव मार्किंग जो है वो 1/4 है, 0.25 is negative marking क्योंकि एक मार्क्स का एक क्वेश्चन है, ठीक है। टीयर 2 जो होगा आपका, टीयर 2 होगा 50 मार्क्स का, ठीक है, जिसमें हमें दिख रहा है कि 50% मतलब एटलीस्ट 25 मार्क्स तो लाने ही लाने हैं, तभी आप इंटरव्यू के लिए जा पाएंगे आगे, ठीक है, देख रहे हैं आप ध्यान से कि कट ऑफ में ज़्यादा फर्क नहीं है जनरल ओबीसी और एससी एसटीज में, ठीक है, ऑलमोस्ट आसपास ही हैं कट ऑफ्स। ठीक है, तो ये था 2015 का एनालिसिस। अब हम देखते हैं 2017 का एनालिसिस। यहाँ आप नोटिस क्या करेंगे कि जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी कम है। ठीक है, 2017 की कट ऑफ है टीयर 1 की आउट ऑफ 100, ठीक है, यूआर की 65 गई है, ओबीसी की 60 गई है, ठीक है, एससी एसटी की ये आ, और ये 50-50 गई है। ठीक है, अब ये अगर देखेंगे तो कंपेरेटिवली ये ज़्यादा है, ये कम नहीं है। ठीक है, कैसे? क्योंकि लास्ट में 55 टू 60 लाने थे टीयर 1 में, ठीक है, और यहाँ पे कितनी है, 65 तक जा रही है, ओबीसी की 60 तक जा रही है, तो आउट ऑफ 100 आपको 60 मार्क्स, 65 मार्क्स, मैं तो आपको कहूँगा कि 70 मार्क्स आपको बहुत ज़रूरी हैं लाने, ठीक है, तभी आप कट ऑफ की क्लियर कर पाएंगे बिना किसी टेंशन के। टीयर 2 की कट ऑफ देख लेते हैं एक बार। यूआर की 30 गई है कट ऑफ, आउट ऑफ 50 है, ठीक है, ये जो टीयर 2 कट ऑफ है ये 50 है, ठीक है, तो ये 30 गई है। ओबीसी की 25 गई है, वही सेम लास्ट टाइम जैसा कुछ, और एससी एसटी की 20। तो देखिए आप टोटल टीयर 1 और टीयर 2 कितनी गई है, 65 प्लस 30, 95 मार्क्स आउट ऑफ 150। समझ रहे हैं लास्ट टाइम से कितने ज़्यादा हैं, वहाँ पर कहाँ 75 80 से हो गया, अब 20 मार्क्स ज़्यादा बढ़ गए हैं। ठीक है, तो 20 मार्क्स बढ़े हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, 20 मार्क्स बढ़े हैं, ठीक है, 2015 के कंपैरिजन में। ठीक है, अब यहाँ से जब आप जाएंगे तो फिर इंटरव्यू के लिए आप होते हैं टीयर 1 एंड टीयर 2 के लिए जब जाएंगे आप बाहर, ठीक है, तो आप जाएंगे टीयर 3 which is interview. ठीक है, अब कंक्लूजन में आपको कुछ चीज़ें समझा देता हूँ जो बेसिक्स आपको जानने बहुत ज़रूरी है। देखो फर्स्ट स्टेप जो आपका है, ठीक है, आराम से समझाता हूँ आपको। स्टेप 1 क्या है हमारा, tier 1 which is out of 100 marks. ठीक है, step 2 which is tier 2, और ये क्या है, आउट ऑफ 50 मार्क्स। ठीक है, अगर हम देखेंगे ये प्लस करके जब आपकी ओवरऑल कट ऑफ, जब ओवरऑल मार्क्स आएंगे, ठीक है, ऊपर होंगे उससे, तभी आप क्लियर करेंगे, clear for interview. I think ये पेन में थोड़ा सा इशू होगा, मैं वाइट ले लेता हूँ आपको समझाने के लिए। ठीक है, तो क्लियर हो गया आप इंटरव्यू के लिए। ठीक है, अगर हम यहाँ पे देखें अब तो 2015 में हमें टीयर वन, टीयर टू और टोटल, ठीक है। टोटल हमारे पास कितना था यहाँ पे, 70 लेके चलिए आप, ठीक है, जिसमें से आप मान लीजिए कि 20 से 25 होगा टीयर टू का और अराउंड 50 होगा टीयर वन का, ठीक है। अब यहीं पे अगर आप 2017 में देखेंगे तो देखेंगे कितना मार्क्स का वो हो गया है। यहाँ पे आप देख लीजिए 95 पहुँच गए हम, तो tier one is around 70 and tier two is around 25, ठीक है। तो इंक्रीज देखिए आप, इंक्रीज कितना हुआ है, 20 मार्क्स का इंक्रीज हुआ है। तो अगर आप 2023 में एग्जाम दे रहे हैं तो I would suggest you some things, ठीक है। Total at least out of 150, ठीक है, ये 100 मार्क्स हो गया है, 50 मार्क्स हो गया, तो टोटल 150 मार्क्स है, ओवरऑल is 150, और लास्ट में इंटरव्यू के 100 होते हैं। और उसके बाद जिसके जो, जैसे इस बार 995 वैकेंसीज हैं, तो जो भी पहले 995 बच्चे होंगे जिनके ज़्यादा मार्क्स होंगे वो, अ, कट ऑफ में आ जाएँगे, अ, वो मेरिट लिस्ट के अंदर आ जाएँगे और बाकी लोग निकल जाएँगे, ठीक है। इतना तो आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो 2023 में टीयर 1 में आपको एटलीस्ट मेरे हिसाब से समझ के चलिए आपको 80 मार्क्स, 75 से 80 बहुत ज़रूरी हैं। आप इसको क्लियर करेंगे तभी आप जाएँगे टीयर 2 में। टीयर 2 में आपको एटलीस्ट 30 लेकर आने पड़ेंगे, which means कि आपको 100 से 105 एटलीस्ट लाने पड़ेंगे आउट ऑफ 150, ताकि आप इंटरव्यू के लिए क्लियर कर सकें। तभी इंटरव्यू में जाएँगे, जो कि 100 मार्क्स का होता है, ठीक है, 100 मार्क्स का होता है इंटरव्यू। लास्ट में जाके आपके 250 मार्क्स में से टोटल लगेंगे, और जो भी 995 बच्चे जिनके सबसे ज़्यादा शुरू में मार्क्स होंगे वो मेरिट लिस्ट में आ जाएँगे, उनको वैकेंसी मिल जाएगी, अलॉट कर दी जाएगी, बाकी लोग बाहर रह जाएँगे। तो गेम लास्ट में मेरिट लिस्ट की है, लेकिन आपको मैक्सिमम स्कोर करना है। कट ऑफ तो क्लियर करनी ही है, लेकिन आपको स्कोर भी मैक्सिमम रखना है ताकि ताकि आपको आगे जाके इशू ना हो, ठीक है। तो इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये था पूरा सेशन जिसके अंदर हमने डिस्कस किया, ठीक है, कि, अ, क्या से कट ऑफ गई है लास्ट ईयर से, अ, उससे, ठीक है, और कितना हमें मार्क्स लाने पड़ेंगे, क्योंकि बहुत ज़रूरी है ये जानना हमें कि हम कितने मार्क्स के लिए लड़ने वाले हैं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नहीं तो आप कितने भी पढ़ रहे हैं, बस कोशिश कर रहे हैं मार्क्स लाने की और पढ़ लिया आपने जैसे पढ़ लिया, उससे कोई मतलब होगा नहीं, ठीक है। तो बहुत ज़रूरी है कि हम लोग वो चीज़ें पढ़ें, ठीक है, जिससे ज़्यादा मार्क्स आए हमारे, ठीक है, और हम ज़्यादा स्कोर कर पाएँ, ठीक है। तो टू कंक्लूड मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं, समझ लीजिए आप। पहला, go for merit list and not run for merit list.
Do not chase the cut off only. ये नहीं आप सिर्फ कट ऑफ को चेज कर रहे हैं, मेरिट लिस्ट में फिर आपका नाम नहीं आ पाएगा। आपको जितना आपका हो सके score as much as you can, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है कि आप स्कोर जितना आप कर सकें आप उतना स्कोर एटलीस्ट कीजिए, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। So this was, uh, uh, the video about previous year questions. I hope कि आपके बहुत सारे डाउट्स जो होंगे वो क्लियर किए होंगे। मैंने टीयर 1 के बारे में आपको बताया मैंने, जो 100 मार्क्स का होता है। टीयर 2 के बारे में बताया, ठीक है, जो, अ, 50 मार्क्स का होता है, टोटल 150 होते हैं। तो 150 में से आपको इस बार 100 टू 105 लाने ही पड़ेंगे, तभी आप इंटरव्यू के लिए बैठ पाएंगे। इंटरव्यू होने के बाद फिर आपका 250 जो टोटल मार्क्स बनेंगे लास्ट में, उसमें से आपके कुछ मार्क्स होंगे। अगर आप वो 995 लोगों जितने मार्क्स होंगे सबके, ठीक है, जैसे सबसे टॉप, टॉप मार्क्स सोच लीजिए 200 आ गए, 250 में से मान लो चलो 200 आ गए, तो 200 फर्स्ट जो रैंक हो गया वो तो आ ही गया 995 में। उसके बाद कैलकुलेट करते करते जैसे ही 995 बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे वैसे वैकेंसीज ख़त्म। अगर वैकेंसी आके लास्ट जो वैकेंसी 995th वैकेंसी जो है अगर वो आके रुकती है 149 पे, तो 148 वाले का कोई मतलब है नहीं, वो क्लियर तो कर जाएगा लेकिन फिर उसकी जॉब नहीं लगेगी, क्योंकि वैकेंसी सिर्फ इतनी है और वैकेंसी जितनी होंगी उतने ही आपको बच्चे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए कि score as much as you can, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। So this was all about the cut off analysis, मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। So keep studying and keep supporting. जो लोग नए हैं इस चैनल पे, please like the channel, like the video, subscribe to this channel and follow our Telegram, subscribe to the Telegram channel. वहाँ पे सारी चीज़ें आपको, सारा, अ, जो करिकुलम है वो सब कुछ आपको मिल जाएगा वीकली, ठीक है, ताकि आपका जो एग्ज़ाम है वो 1 टू वन एंड हाफ मंथ में आप उसकी प्रिपरेशन पूरी कर सकें। So thank you so much for watching this video and from my side all the best, ठीक है। और ये एग्ज़ाम हम लोग मिलकर निकालेंगे क्योंकि हमें सिलेक्शंस चाहिए, हमें बच्चों की भीड़ नहीं चाहिए। जो बहुत सीरियस बच्चे हैं वो प्लीज़ ज्वाइन कीजिए इस चैनल को, और सारी वीडियोस जो हैं आपको फ्री मिलेंगी, पीडीएफ्स आपको फ्री मिलेंगी। अभी तक कोर्स एकदम फ्री है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लासेस आज शाम से शुरू होने वाली है। Thank you so much for watching.